How to fix Instagram Reels glitch problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपको इंस्टाग्राम रील पर ग्लिच प्रॉब्लम है तो दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ। ठीक है, तो कभी-कभार दोस्तों हमारे जो रील है उसमें भी ग्लिच प्रॉब्लम देखने को मिल जाते हैं। ग्लिच जैसे कि दोस्तों कोई बग्स वगैरह आपके ऐप के अंदर पे आ जाते हैं तो उन सब के वजह से ग्लिच प्रॉब्लम ऑक्योर्ड हो जाते हैं आपकी डिवाइस के अंदर पे। ठीक है, तो इसको दोस्तों फिक्स यहाँ पे आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये जो प्रॉब्लम है परमानेंटली आपको आते हैं, आप इसको फिक्स कर सकते हैं कुछ सॉल्यूशंस के मदद से। तो क्या सॉल्यूशन होगा, कैसे आपको सॉल्यूशन करना है, कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा, सब कुछ इस वीडियो पे आपको गाइड कर दिया जाएगा। सब सॉल्यूशन मैं ही देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर पे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो रील्स हैं, ठीक है, उसका जो ग्लिच प्रॉब्लम है उसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले अपडेट ही करना होगा, क्योंकि दोस्तों रील्स जो है अपडेट में उसका सॉल्यूशन रहते हैं। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप इस ऐप को अपडेट करें। ऐप अपडेट करना बहुत ही ज़रूरी है, इससे आपका बग प्रॉब्लम फिक्स होगा और ग्लिच प्रॉब्लम तो डेफिनेटली अपडेट से ही फिक्स होते हैं। ठीक है, तो 50% यहाँ पे पकड़ लीजिए या फिर 60% तो अपडेट से फिक्स हो जाते हैं, लेकिन किसी का होते हैं किसी का नहीं हो पाते, डिवाइस के ऊपर में भी डिपेंड करते हैं। ठीक है, अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो जाइए दोस्तों मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन वगैरह कर लेना है, ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है। दोस्तों यहाँ पर आपको app and notification, manage app, install app करके ऑप्शन मिल सकते हैं। तो इंस्टाग्राम पर जाइए और ऐप को फोर्स स्टॉप करते हुए आप यहाँ पे स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज ओके कर दीजिएगा और ये करने के बाद आपको बैक करना है। ठीक है, उसके बाद जाइए परमिशंस पे। तो परमिशंस पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सारे परमिशंस अलाउ कर देना है, मोबाइल डेटा एक्सेस वगैरह चेक कर लेना है एंड then mobile को रिस्टार्ट कीजिए और चेक करके देखिए आपका ग्लिच प्रॉब्लम वहीं पे फिक्स हो जाएगा। लेकिन जब क्लियर डाटा करना जाते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड याद होना चाहिए, क्योंकि आपको री लॉगिन करना होगा। ठीक है, तो आपके डेटा जो है वो रिस्टार्ट हो जाएगा। तो डेटा रिस्टार्ट होने के बाद ही आपका ग्लिच प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और दोस्तों सिस्टम पर जाके अपना सिस्टम अपडेट को भी चेक कीजिए। अगर आपको सिस्टम अपडेट अवेलेबल दिखाई देते थे तो सिस्टम को भी अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो सिस्टम अपडेट करना भी ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप जो है Insta reels glitch problem fix कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.